हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel technical Uttar Pradesh में। दोस्तों, जब हम realme के फ़ोन में अपने फ़ोन को लॉक कर देते हैं और फिंगरप्रिंट के द्वारा अनलॉक करना चाहते हैं या अपने फ़ोन में फिंगरप्रिंट ऐड करना चाहते हैं तो उसमें एक हमको एरर देखने को मिल रहा है, fingerprint hardware not available. तो उसको सॉल्व कैसे करना है आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ। मैं यहाँ पे सेटिंग को ओपन कर लेता हूँ। तो यहाँ पे सेटिंग ओपन करने के बाद पहले तो आप लोग यहाँ पे मैं फिंगरप्रिंट को ऐड करके आप लोगों को दिखा देना चाहता हूँ। आपके फ़ोन में कहीं अलग ऑप्शन हो सकता है क्योंकि आपके फ़ोन के मॉडल के ऊपर डिपेंड होता है आपके फ़ोन में फिंगरप्रिंट ऑप्शन कहाँ पे दिया हुआ है। लेकिन मैं चलिए आप लोगों को फाइनली फिंगरप्रिंट ऐड करके पहले दिखाता हूँ। जब मैं ऐड करने जाता हूँ तो वहाँ पे ऐड भी नहीं हो रहा है। यहाँ आप देख सकते हैं कंटिन्यू का बटन है, मैं इस पर क्लिक करता हूँ। क्लिक करने के बाद यहाँ पे हमारे फ़ोन में बैक साइड यहाँ पे फिंगरप्रिंट है, तो इस पर क्लिक करके जो हम यहाँ पे फिंगरप्रिंट को जैसे ऐड करना चाहते हैं तो यहाँ पे दे रहा है fingerprint hardware not available. यहाँ आप देख सकते हैं। अब यहाँ पे ऐसा ऑप्शन दे दे रहा है और हमारा फिंगरप्रिंट ऐड ही नहीं हो रहा है। जब ऐड नहीं होगा तो आपके फ़ोन में अनलॉक कैसे होगा। और काफ़ी लोगों के फ़ोन में ऐड तो हो चुका है लेकिन अपने फ़ोन को वो फिंगरप्रिंट के द्वारा अनलॉक नहीं कर पा रहे हैं। तो इसके लिए दोस्तों आपको अपना फ़ोन स्विच ऑफ कर देना है। मैं भी अपना फ़ोन स्विच ऑफ कर देता हूँ। और यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों स्विच ऑफ करके हमने फिर से ओपन किया और यहाँ पे चलिए आप लोगों के सामने फिर से फिंगरप्रिंट को ऐड करूँगा और वहाँ पे आपको दिखाऊंगा ये प्रॉब्लम सॉल्व हुई है या नहीं हुई है। और लॉगिन करके पूरा इंटरफेस आप लोगों को दिखाऊंगा, फिंगरप्रिंट वगैरह ऐड करके अनलॉक भी करूँगा। यहाँ आप देख सकते हैं। अब कंटिन्यू के बटन पर क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे देख सकते हैं फिंगरप्रिंट स्कैन करने के लिए कह रहा है अपना फिंगर। तो चलिए हम स्कैन करते हैं। तो यहाँ आप देख सकते हैं सक्सेसफुली स्कैन होना चालू हो जाता है और यहाँ पे हंड्रेड परसेंट तक हो जाएगा लग रहा है। यहाँ आप देख सकते हैं सेवेंटी परसेंट और यहाँ पे इस तरीके से यहाँ पे एट्टी नाइन, यहाँ पे देख सकते हैं हंड्रेड परसेंट हो चुका है। अब यहाँ पे डन हम कर देते हैं। चलिए फाइनली अब अपने फ़ोन को अनलॉक भी करेंगे लॉक करके। यहाँ पे चलिए यहाँ पे ऐड हो चुका है। फाइनली अपने फ़ोन को हम लॉक करते हैं। लॉक करने के बाद अनलॉक करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं हम फिंगरप्रिंट को टच करते हैं, तुरंत हमारा फ़ोन अनलॉक हो जाता है। तो सेम प्रोसेस है, आपको अपने फ़ोन में यही प्रक्रिया अपनानी है। वीडियो पसंद आई तो लाइक ज़रूर करिए।